हेलो फ्रेंड, आज के वीडियो में हम ये जानेंगे कि अगर आपके पास 24 वोल्ट का ट्रांसफार्मर हो तो उसको 12 वोल्ट में कैसे कन्वर्ट करेंगे। जैसे कि इस टाइम लॉकडाउन चल रहा है, लॉकडाउन में मान लीजिए कि हमारे पास 12 वोल्ट की आवश्यकता है और हमारे पास 24 वोल्ट की ट्रांसफार्मर है, तो उसको 12 वोल्ट में हम कैसे करेंगे, या तो किसी भी वोल्ट का हाई वोल्ट का ट्रांसफार्मर उसको कम वोल्ट में कैसे करेंगे। तो आपको पता ही होगा कि ट्रांसफार्मर में एक प्राइमरी साइड होता है, एक सेकेंडरी साइड होता है। तो हमारा जो जहाँ पे हम मेन एसी इनपुट करते हैं वो हमारा प्राइमरी होता है, जो आउटपुट हमारा निकलता है वो हमारा सेकेंडरी होता है, ठीक है। मान लीजिए हमारा 24 वोल्ट का ट्रांसफार्मर है, ठीक है, ये 24 वोल्ट का ट्रांसफार्मर है हमारा, और हमको चाहिए कितना, 12 वोल्ट। तो हम कैसे करेंगे, तो इसको हम, ये जो हमारा ट्रांसफार्मर है इसको हम खोल देंगे। इसका हम सेकेंडरी वाइंडिंग जो जितना है इसको हम सिंपल वे में आराम से खुल जाता है, तो इसको आसानी से हम पूरा वायर खोल देंगे, ठीक है। और इसका जो पूरा जितना टर्न होता है इस टर्न को हम काउंट कर लेंगे, ठीक है, काउंट कर लेंगे कि कितने टर्न हमारा ये लपेटा गया था वायर, ठीक है। तो मान लीजिए हमारा ये निकला बहत्तर टन, सेवेंटी टू टन, ठीक है, बहत्तर टन ये हमारा लपेटा गया था वायर, सेकेंडरी वायर, ठीक है। सेकेंड ट्रांसफार्मर के सेकेंडरी वाइंडिंग को ही ओपन करना, ना कि प्राइमरी वाइंडिंग, ठीक है। इसका सिंपल सा लॉजिक है, मैं आपको बता रहा हूँ। तो इसको हम देखें, total turn divided by output volt बराबर टोटल टर्न हमारा कितना है, सेवेंटी टू, सेवेंटी टू, और जो हमारा आउटपुट वोल्टेज कितना था, चौबीस वोल्ट। तो हमारा टोटल टर्न कितना है, बहत्तर, और हमारा आउटपुट वोल्टेज कितना था, चौबीस। तो इसको जब हम डिवाइड करेंगे तो हमारा कितना आएगा, three T P V. T P V का मतलब थ्री टी टर्न, पी का मतलब पर, वी का मतलब वोल्ट, थ्री टर्न पर वोल्ट। अब इसको हम कितने में, इसको हम गुणा कर देंगे, ठीक है। हमारा कितना कितना वोल्टेज चाहिए, बारह वोल्ट। बारह इंटू थ्री बराबर बारह चौबीस बातें छत्तीस, थर्टी सिक्स, ठीक है। थर्टी सिक्स बार हम जब वायर को राउंड करेंगे तो हमारा कितना आउटपुट निकलेगा, बारह वोल्ट। तीन टर्न में, तीन टर्न जब हम राउंड करते हैं तो हमारा एक वोल्ट निकलता है, ठीक है, तीन टर्न। तो हमने थर्टी सिक्स बार राउंड कर दिया तो हमारा कितना निकला, बारह वोल्ट। तो ऐसे हम चौबीस वोल्ट को हम बारह वोल्ट में कन्वर्ट करते हैं। तो, तो फ्रेंड मेरा वीडियो समझ में आया तो इस वीडियो को लाइक कर दें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और हाँ फ्रेंड, अगर वीडियो में आपको कुछ भी प्रॉब्लम लगे तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बता सकते हैं कि मुझे ये बात नहीं समझ में आई, ठीक ठीक है। तो मैं फिर से वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। Thank you दोस्तों, जय हिंद।